भलो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारी नई वीडियो में तो आज हम बनाएंगे आपके लिए हाफ अस्तिन का डिजाइन जो कि हम आपके लिए लेका हैं दो डिजाइन बिल्कुल यूनिक और बिल्कुल डिफरेंट तो यह देखिए हमारे जो यह डिजाइन है बनने के च्सके बात कुछ इस तरीके से नजर आएंगे तो हैके करके हम दोने डिजाइन की वीडियो एक वीडियो में दोस्तों इनकी तो आप देखिएगा ध्यान के साथ देखिएगा हो थी कर देखिएगा और बहुत हम लsover है बस आप वीडियो पूरी देखिए अंग से ठीक है लिए हमने अब जहां से हम कट लगाएंगे ठीक है तो कट हमें किता लगाना है डेल इंच का ठीक है तो डेल इंच का ही हम इतनी ही फॉल्ड होगी ठीक है बराबर से चाहें तो आप पेंज से निशान लगा लें इसमें या आप अंदाज़े से भी लोट सकते हैं बहुत ही इजी चीज़े तो दोस्तों आप अराम से लोट लेंगे इस तरीके से आप इनको लोट लें बिल्कुल कट तक ठीक है तो य आपके देख लें पेले तो यह हमारा एक इंचारा है ठीक है जो हमने मार्जन करा फोल्ड वह एक इंचारा उपर का कोना इस तरीके से चारों बराबर से करना है आपको ठीक है चोटा बड़ा नहों इस चीज़ का ध्यान से रखें और इस पर प्रेस मार कर सई से और इसको यह वाली साइट लोट लोग पर वाली ठीक है एक बूट के करीब आपको इसको लोट लेना इस तरीके से और तीनों मुहों को एक सूथ के करीब आप ठीक है एक से दो सूथ के करीब आप इसको लोट लें आराम से जिसे कि आपकी शिलाई अच्छे से लग जाए तो इस तर पैँंगों की जो डिजाइन जाहें है चाहिए मधिव तो न हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और आपके पास अरब को ब्रम्ला के पिक है तो आप हम आरे को इंस्ट्रग्राम पर जोइन कर सकते हैं उन्हेंनल करेंसे हैं best seller 231 search कर ले आजाएगा तो ये देखिए इस तरीके से बराबर पर ले लेना है आपको इसकी जितने अपने fold करा इसको ये देखिए चाक कर निशान लगा ले और इसको काट ले ठीक है double fold करना है आपको और इसको बराबर से काट ले और इसको काट कर ये हमारा हो चुका है complete तो अब हम चलेंगे इस पर machine पर और इसकी चलाई लगा लेंगे machine पर किस तरीके से आपको इसको कर लेना है ठीक है तो चलते है machine के उपर और देख लेते हैं तो ये देखिए हमारी पट्टी आच चुकी है ये देखिए डबल फोल्ड है हमारी ये पट्टी अब इसको आपको जड़ से मिला देना ठीक है बिल्कुल एंड तक जैसे हमने काटा था बिल्कुल फिक्स वेसे ही बिल्कुल फिक्स रखना है आपको और इसके अंदर आपको पौन इंच ये वाला कोना निकालना है ठीक है ये देखिए पौन इंच आप ये वाला कोना निकाल दे ठीक है ये कोना निकाल ये निकल चुका है मारा पौन इंच अब यहाँ पर आपको मशीन रोकना है उसके बाद फिर सिलाई लगाना है हम बताते हैं कि इस तरीके से तो यह हो चुका है हमारा तो अब यह वाला कोना है तो यह देखिए आपको बिल्कुल बराबर रखना इस से ठीक है क्योंकि हमने पट्टी बराबर लिए तो आपको इसको कोने को बराबर रखना पड़ेगा ठीक है तो यह बराबर कोना रखकर और इस पर सिलाई लागा लें यह देखिए इस तरीके से इसको बिल्कुल एंड तक फिक्स मिला लें ताकि आपकी पाइप इन में बिल्कुल से पर्फेक्ट बेड़ जाएं निकलेना कहीं से भी और बारीकी से सिलाई लगा दें लबकी अभी देखिए जो कोना है आपका बि तो भी इसी तरीके से करेंगे जैसे फ्रस्ट वाला कराता भौन इंच मैंकर और सिलाई लगा देना है आपको तो यह देखिए इस तो आपको कर लेना है जो सही से लिगाएं और फिनीशिंग के साथ कि यह देखिए अब यहां से पर इंच लाव लें इन त crushed कोने पे आप येजी तरीका है आपको फ़स्ट बार में आ गया होगा हमारी गारंटी है और खुब सूरत भी इतना ही है आपको ये डिजा ait और इजी भी इतना ही है जितना जीजी हो सकता था हमने ले इतना इजी करके बता梅न्या आपको ताकर कि आपको कोई difficulty पेश करना ना पड़े और कोई परिशानी ना हो आपको इसलिए हमने इतने सिंपल तरीके से बताया तो चलिए अब हम दूसरे डिजाइन की तरफ चलते हैं तो वीडियो पसंद आई हो डिजाइन तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हम सिरू करते हैं हमारा दूसरा डिजाइन किस तरीके से बनाना है आपको तो यह देखिए हमारा कपड आ चुका है तो यह जो हमने आ रहे कपड़े हैं इसके अंदर आपको fix margin रखना ठीक है एक बूट का margin रखना सिर्फ इसके अंदर और जो फस्ट वाला था हमार कुम मैंब लगैंगे। थीक हैं तो हमारा जाच चुका है अब इसका आपको सेंटर में मारिक लागाना ठीक का सेंटरport से हलका से ऊट लगाना आपको मार एक यची हैअ इत्य करें संटर में लगाथ तो इस तरीके से आप दो सूत इस साइट ले लें से और दो सूत इस साइट ले लें इसके चीक है तो अब इसको हम स्टेट काट देते हैं बिल्कुल ठीक है इस तरीके से आप स्टेट काट दें इसको बिलुकुल और ये कोना दो दो सूत का ये कट कर दें इस तरीके से ठीक है तो ये दूसरा भी कर दें आप इस तरीके से तो ये कट हो चुका है हमारा अब आपको इसमें करना क्या है आपको दो सूत के करी पट्टी उतार दे यह वाली साइट हमने थोड़ी बड़ी काटी थी इसलिए आप दो सूथ उतार दे ताकि जब आप पाइपिन निकाले तो दो सूथ की पाइपिन निकालने और जो आपकी डेल इंच की पट्टी थी तो फिक्स रहे जाएं अगर आप यह पट्टी नहीं निकालेंगा तो यह इंच की पोने दो इंच हो जाएगा आपकी पट्टी और वह बेकाल लगेगी ज्यादा चोड़ी हो जाएगी तो तो इसलिए आपको निकाल देना और यह जो कोने हैं इसके यह देखिए इस तरीक से सफाई से सेट कर दें इसके कोने क्यूंको जितनी हुपसूरती से आपक इसको चिपका लेते हैं कपड़े पे इसको हम फट आ ठाव बहुर्त है अब इसको इस तरीके से आपको रखना है और छिपका लेना है दो सूत का मार्जन च aggreg कर इस तरीकीसे दूसरा भी चिपका लेंगे और इसको pan लकाना तो फटा फट सेफ्결 करतें इसको फिर आपको बताते हैं कि किस तरीके से यह लगने वाला है फोल्ड करें बात तो एक हम आपको करके बताएंगे तो यह देखी एक तो हमने कर लिया फोल्ड देखी कुछ इस तरीके से होगा हमारा फोल्ड और दूसरा हम आपको बता देते हैं तो आपको पानी लगा कर पर और अच्छे से चिपका देना है इसको ठीक है बिल्कुल फिनिशिंग से चिपकाना आपको हलका सब उठेना ताकि बाद में आपको सिलाय लगाते टाइम दिक्कत ना हूँ प्रेस का ही काम में ने दोस्तों इस डिजाइन के अंदर आपको बस प्रेस का काम सफाई से करना दिक्षा कॉने लगाना आपको और सफाई से इसको फोल्ड कर लेना पानियोगार क्राइब कि कॉंकि कोटन कपड़ार सूती है हमारा पानि नहीं लगाएंगा जब तक यह चिपकेगा नहीं कपड़ा तो आप पानी लगाकर करें सफाई के साथ और कपड़े को पूरा चिपका दें तैकि यह उठेना सिलाई लगाते टाइम तो यह हो चुका है अब यह वाली साइट है इसको भी आप फॉल्ड करके रख लें दोनों को फॉल्ड करकर सफाई के साथ और रख लें तो दोस्तों आप में इंस्टाग्राम पर भी जोईन कर सकते हैं इंस्टाग्राम का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया वाई जाके महां से हमें जोइन करें और आपको अगर कोई डिजाइन है या कुछ पूछना है तो आप हमें महां पर पूछ सकते हैं हम आपका रिपलाई 100% करेंगे यहां बहुत ज्यादा कमेंट आते ह इस वह से हम टाइम लग जाता है थोड़ा रिपलाई करने में तो आप इंस्टाग्राम पर जरूर करें हमें मेसिज इंस्टाग्राम का नेम है हमारा बेस्टेलर चीक है 231 इस पेस नहीं देना बेस्टेलर 231 सर्च कर सकते हैं तो यह देखिए हमारी पट्टी अब आपको पाइप निकालता हुए लगानी यह पट्टी दो सूथ की इस तरीके से पाइप निकालते हुए डबल रग कपड़ा ले ले लेना आपको और सफाई के साथ शिला परवाई करेंगे या तो आपका डिजाइन अच्छा नहीं लगेगा तो इसलिए आपको सही से करना है इसको तो यह हो चुका है अब हम दूसरी पट्टे लगाएंगे तो देखिए किस तरीके से लगाना आपको यह देखिए दो सूथ जो हमने रखा था पट्टी कट करें इसके अंदर से वही दो सूथ आपको इसको रख लेना है और दो सूथ की ही पाइपी निकान लेगा जो मुह इसके बराबर रहेंगे दोसको रखके देख लें आप आउट नियों इसके मुह इस चीज़ का द्यान लखें यह देखिए इस तरीके से कुपसरत आप चाहे तो हम आपको बताएंगे बहुत इसी तरीका तो मार्जन काट लेते हैं हम इसका सफाई के साथ तकि हमें बाद में जब हम सिलाए लगा तो हमें परिशानी ना हो इसको सिलाए लगाते टाइम इसलिए काट लेंगा अब यह देखिए जो हमारा दोसूत का मार्जन था यह आपको ताकि जब यह पल्टेगी तो यह सीधी साइट आजाएगा आपका डिजाइन यह देखिए इस तरीके से कितना खुबसूरत तरीके साथ अब इसको आपको हलकी सी पाइपिन निकाल देनी मेच कलर के जो की बहुत ही खुबसूरत लगेगी और सिंपल सोपर अच्छ तरीके से यह देखिए यह हमारी सिलाई हो चुके कंपलेट अब आप देखिए जो हमने पाइपिन निकाली है वह केसी लग रही है आपको अच्छी लग रही है तो कमेंट जरूर करें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में बाए